मनुष्य का मन स्वभाव से ही चंचल होता है अब बालकों को देखो माता पिता कहेंगे कि नदी के पास मत जान वन में मत खेलना तो अवश्य वो वही करेंगे जिसके लिए उन्हें मना किया गया हो बंधन को तोड़ने का जो रुमाज है वो मनुष्य के मन को सदा लल जाता है परन्तु बंधन और मर्यादा में बड़ा अंतर है कभी कभी बंधन तोड़ना उचित होता है परन्तु मर्यादा तोड़ना नहीं चाहे वो प्रेम की हो शत्रता की हो या फिर अधित्थी की हो फिर ये प्रश्न उठता है कि मरियादा है क्या? हमें कैसे भान हो कि किस सीमा को हमें पार नहीं करना चाहिए? जैसा व्यभार आप किसी दूसरे से अपने लिए चाहते हैं, वास्तविक्ता में वही आपकी भी मरियादा है. जो सीमा आप किसी दूसरे को पार नहीं करने देना चाते वही सीमा आप की भी है जिस दिन से आप अपने मन से ये प्रश्न करना प्रारंब कर देंगे तब से न आप से कोई मर्यादा भंग होगी ना ही कोई अपराद होगा कदाचित इसे लिए कहा जाता है कि जब आपका मन नियंतरण में हो तो आपके हिदय के साथ साथ नीश्वर आपके मन में भी वास करता है जिससे आप अपने मर्यादा का प्रश्न पूछोगे तो वो कभी अनुचित उत्तर नहीं देता